दोस्तों वेलकम, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर ankita pathak और मेरे चैनल का नाम है ankita pathak चैनल। और दोस्तों एक बात और कहना चाहूँगी कि मेरे वीडियो से रिलेटेड, मतलब मेरे चैनल से रिलेटेड जो जो वीडियोस हैं वो इसके डिस्क्रिप्शन में नीचे आपको मिल जाएंगे। यानी अगर आप मेरे दूसरे वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इसके डिस्क्रिप्शन में जाकर के उस लिंक के थ्रू जा सकते हैं, या फिर ankita pathak चैनल में डायरेक्टली जाकर के भी आप मेरे सभी वीडियोस को व्यू कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आज एक इम्पॉर्टेंट होम्योपैथिक रेमेडी आज एक्सप्लेन करूंगी, लेकिन उससे पहले मैं बताना चाहूँगी कि मेरे होम्योपैथिक वीडियो को बनाने के पीछे जो उद्देश्य है वो दो है। पहला है आम लोगों में होम्योपैथी को लेकर अवेयरनेस आए, उन्हें जानकारी हो कि किस तरह से होम्योपैथी में ट्रीटमेंट होता है, और दूसरा जो होम्योपैथी से रिलेटेड लोग हैं उन्हें और ज़्यादा डेप्थ में नॉलेज मिल सके, ये मेरी कोशिश है। लेकिन एक सजेशन मैं ज़रूर दूंगी कि जो आम लोग हैं वो ये वीडियो केवल जनरल नॉलेज के लिए है। आपको अगर होम्योपैथी में इंटरेस्ट है तो आप दूसरे अच्छे क्वालिफाइड होम्योपैथिक डॉक्टर से ट्रीटमेंट ले सकते हैं जो भी आपके एरिया में हो, क्योंकि होम्योपैथिक ट्रीटमेंट के लिए डे टू डे डॉक्टर के कंसल्ट में रहना बहुत ज़रूरी होता है। और होम्योपैथी सच में वंडरफुल पैथी है, यही मैं इस वीडियो के ज़रिए बताना चाहती हूँ या मेरे चैनल के ज़रिए बताना चाहती हूँ, ये कहना उचित होगा। तो दोस्तों अब हम शुरू करते हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग होम्योपैथिक रेमेडी से। इस होम्योपैथिक रेमेडी का नाम है Lachesis. दोस्तों अब तक हमने बात की है प्लांट किंगडम से रिलेटेड रेमेडीज़ की, मिनरल किंगडम से रिलेटेड, तो सोचा मैंने कि क्यों ना एक एनिमल किंगडम से भी एक रेमेडी ली जाए, जिसे एक्सप्लेन करके काफ़ी अच्छा लगेगा। ये बहुत ही डिफरेंट टाइप ऑफ पर्सनैलिटी है और आपको इस वीडियो को देख के काफ़ी मज़ा आएगा और आपको लगेगा कि होम्योपैथी में सचमुच मतलब एक पेशेंट की मेंटल स्टेट को किस तरीके से बहुत ही साइंटिफिक तरीके से समझा जा सकता है और ट्रीटमेंट दिया जा सकता है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं Lachesis की। दोस्तों इसका किंगडम है एनिमल किंगडम, ग्रुप है ओफीडिया। ये जो है इसका कॉमन नेम है वो सुरुकुकु स्नेक पॉइजन है, and also known as bush master. और ये जो है वो पिट वाइपर्स की जो फैमिली है उससे बिलोंग करता है। ये ऐसा, ये एक स्नेक वेनम से बनी हुई मेडिसिन है, लेकिन ये बहुत ही सेफ़ है क्योंकि होम्योपैथिक मेडिसिन जो है हेल्दी ह्यूमंस पे प्रूव होते हैं, यानी कि अब कोई ख़तरे की बात नहीं है। दूसरी बात ये कि इसमें बहुत ही माइन्यूट, एकदम माइन्यूट स्मॉलेस्ट जो मिनिमम डोज है वो लेकर के उसे भी कई डाइल्यूशंस में अल्कोहल में डाल करके और उसको सक्शन मेथड से उसकी एनर्जी को रेज़ किया जाता है, यानी कि उसका जो अंश है बहुत ही नाम मात्र का होता है, लेकिन उसके जो एनर्जी है यानी एटॉमिक लेवल पे जो एनर्जी है वो जो है वो अल्कोहल में स्टोर हो जाती है और वही मेडिसिन जो है यूज़ होती हैं। और ये बिल्कुल सेफ़ है। होम्योपैथिक मेडिसिन का जो है इस्तेमाल मतलब जो है बहुत ही सेफ़ रहता है, इसलिए कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो अब हम आगे बात करते हैं Lachesis के बारे में। About Lachesis snake. Lachesis snake को बुश मास्टर भी कहते हैं। ये अमेरिका में पाया जाता है, सेंट्रल और साउथ अमेरिका में जो है ये सांप पाया जाता है। ये सांप बहुत ही शर्मीला होता है, यानी ये यूजुअली आम लोगों की नज़र में नहीं आता है क्योंकि ये बुशेज़ में, झाड़ियों में छुपा रहता है। इसकी खासियत क्या है? इसकी खासियत ये है कि ये जो है बुशेज़ में हाइड रहता है और जब इसे भूख लगती है या किसी प्रे को इसको अटैक करना हो तो ये कुछ दिनों तक प्लान करता है। वो आते जाते देखता है कि वो पर्टिकुलर शिकार जो है कितने दिन आना जाना कर रहा है और कब आ रहा है, जा रहा है, उसका रास्ता क्या है, और फिर जब मौका मिलता है तो उस पर अटैक कर देता है। और यूजुअली जो Lachesis स्नेक है वो नाइट में शिकार करता है। ये दोनों बातें मैंने आपको इसलिए बताई क्योंकि इसका बहुत ही सीधा रिलेशनशिप है आ, हमारे होम्योपैथिक Lachesis ड्रग से। तो हम इसे बाद में बताऊँ, मैं इसे बाद में बताऊंगी कि क्यों आखिर जो है ये दोनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंस रखती हैं। अभी हम फ़िलहाल बात करते हैं पैथोफिजियोलॉजी के बारे में। दोस्तों Lachesis स्नेक जो है वो एक हेमोटॉक्सिक स्नेक है, जो कि जिसका जो पॉइजन है वो असर करता है हमारे ब्लड पे। तो ब्लड पे क्या करता है, ये ब्लड प्रेशर पे असर डालता है। फिर जो क्लॉटिंग फैक्टर्स और प्लेटलेट्स हैं जो कि हमारे बॉडी में ब्लड को कोएगुलेट करने में मदद करते हैं, जैसे सपोज चोट लग गई, खून बहता है तो उसे रोकने में मदद करते हैं, लेकिन ये उस फैक्टर्स को पे को जो है डिस्ट्रॉय कर देता है और उसकी वजह से जो जगह जगह जो पेशेंट है उसको हैमरेज स्टार्ट हो जाता है। मतलब जो जब स्नेक बाइट करता है तब बिल्कुल उसी तरीके से जब इसकी प्रूविंग होती है तो आप देखेंगे कि प्रूविंग के दौरान बहुत कुछ जो है सिम्टम्स जो है कई तरह के जो है आए हैं और उन सबको homeopathy में रिकॉर्ड किया गया है। तो ये इस तरह से हेमरेजिक टेंडेंसी होती है Lachesis में, और उसका जो ब्लीडिंग होता है वो ब्लड का जो कलर होता है वो डार्क कलर होता है, डार्क रेड कलर जो होता है वो ब्लड का होता है, ब्लैकिश टाइप। दूसरा जो दोस्तों असर डालता है Lachesis का जो पॉइजन है वो जो है वो गैंग्रीन क्रिएट करता है, यानी कि जो टिश्यूज़ होते हैं पर्टिकुलर एरिया में जहाँ पे बाइट किया स्नेक ने, तो वहाँ पे टिश्यूज़ डिस्ट्रक्शन होता है, डिस्ट्रक्शन होता है और वहाँ पे गैंग्रीन फॉर्म होता है। गैंग्रीन का मतलब है कि वहाँ सेल्स डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, वहाँ पे ब्लड सप्लाई जो है रुक जाता है, जिसकी वजह से वहाँ पे ब्लड इकट्ठा हो जाता है, वो एरिया जो है वो काला पड़ जाता है क्योंकि वहाँ ऑक्सीजन अब नहीं पहुँच पा रहा है, और जिसकी वजह से जो है वहाँ पे जो है बैक्टीरियाज पनपते हैं और वो एरिया सड़ने गलने लगता है। अगर उसे ऑपरेट नहीं किया गया तो जो है पेशेंट की जान भी जा सकती है। तो ये जो है गैंग्रीन इफ़ेक्ट होता है। बिल्कुल उस स्नेक में जो जैसे सांप कोई जीव को खाता है तो वो जो है उसका उसकी हड्डियाँ, मांस सब कुछ पचा जाता है, टीथ्स पचा जाता है। क्यों? क्योंकि उसमें जो गैस्ट्रिक जूस होता है वो हर एक चीज़ को पचाने में पूरी डाइजेशन में मदद कर देता है, हर एक टिश्यू को डिस्ट्रॉय कर देता है। बिल्कुल उसी तरीके से जो उसका जहर होता है वो भी टिश्यूज़ को डिस्ट्रॉय करने की पावर रखता है। दोस्तों, इस पर्सनालिटी के माइंड बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए एंड तक इस वीडियो में बने रहिएगा, कहीं मत जाइएगा। लेकिन पहले मैं फिजिकल जनरल्स आपको बता दूं ताकि उसके बाद मैं मेंटल सिम्टम्स के ऊपर जा सकूं। तो दोस्तों, इसका जो फिजिकल जनरलिटी है वो है थर्मल स्टेट जो है इसका, वो ये बेसिकली हॉट पेशेंट है, यानी इसे गर्मी बहुत लगती है। लेफ्ट साइडेड है, यानी कि लेफ्ट साइड जो है ये इसका ज़्यादा अफेक्ट होता है। लेफ्ट टू राइट भी कंप्लेंट्स जाती हैं, ऐसा Kent's lectures on materia medica में दिया है। फिर एवर्जन में ब्रेड है, मदर्स मिल्क है, ये सब जो है इसको एवर्जन यानी लाइक नहीं करता है ज़्यादा खाने पीने में। डिज़ायर में एसिड, फ्रूट्स ये सब ज़्यादा पसंद करता है। स्वेट में night on closing the eyes and cold perspiration, offensive odour. मतलब ये कि दोस्तों रात में इसकी जो Lachesis स्नेक है, मैं इस बारे में बताना चाहूँगी कि Lachesis स्नेक जो है वो रात का शिकारी यानी रात में शिकार करता है। उसकी जो एनर्जी है वो रात में एक्टिव रहती है, और इसीलिए Lachesis की इन जनरलिटी, जनरल आप देखेंगे कि रात में उसकी एनर्जी एक्टिव है, माइंड एक्टिव रहता है, रात में ही उसके सारे कंप्लेंट्स एक्टिव रहते हैं, स्लीपलेस रहता है, या तो नींद प्रॉपर नहीं आती है, सो गया तो उसकी नींद में ही कंप्लेंट्स जो है, स्लीपिंग ड्यूरिंग ही कंप्लेंट्स बढ़ती जाती हैं, और जब वो सुबह उठता है तो बहुत ही ज़्यादा उसकी कंप्लेंट्स जो है बढ़ जाती हैं। जैसे कि कफ है, खांसी है, तो वो जब सो, सोना कठिन है, एक तो सो गया तो रात भर जो है उसकी कंप्लेंट्स नींद में बढ़ती रहेंगी, बीच में नींद खुल भी सकती है, खांसी ज़बरदस्त वायलेंट आ सकती है, और फिर सुबह जब उठेगा उसकी कंप्लेंट्स और भी ज़्यादा जो है बढ़ जाती है। तो यानी रात भर ही बढ़ती हैं। क्यों बढ़ती हैं? क्योंकि ये एक सिफिलिटिक रेमेडी है। और आप समझ सकते हैं कि जैसा स्नेक रात में जाग सक, ये जो Lachesis स्नेक है रात में जाकर शिकार करता है, उसकी एनर्जी एक्टिव होती है, बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पे भी पेशेंट की जो एनर्जी है वो रात में एक्टिव होती है और रात में ही उसकी कंप्लेंट्स भी बढ़ती हैं। इसीलिए पसीना जो है नाइट में है, ऑन क्लोजिंग द आईज है, कोल्ड पर्सपिरेशन होता है एंड ऑफेंसिव ऑर्डर रहता है। Sleep, delayed sleep, of course trouble come during sleep, और जो प्रॉब्लम्स हैं वो सोते वक्त ही आ जाती हैं उसको। फिर dreams, previous events of being murdered, इस तरह का इसको ड्रीम आता है। क्यों आता है ये आप जब मैं मेंटल सिम्टम्स आपको बताऊंगी तो आप ऑटोमेटिक इस बात को समझ जाएंगे। थर्स्ट जो है वेरी ग्रेट थर्स्ट होता है विद डिसलाइक ऑफ ड्रिंक्स, मतलब प्यास तो बहुत रहती है लेकिन जो पीने जाता है तो उसको लगता है कि इसका टेस्ट अच्छा नहीं है या इसका ओडर अच्छा नहीं है, वो पी नहीं पाता है, मतलब उतना अच्छा उसको फील नहीं होता या उसकी कंप्लेंट्स में उसको अच्छा नहीं लगता है। फिर है sensation constrictive type of pain in complaints, कोई भी कंप्लेंट हो लेकिन इसे कंस्ट्रक्टिव टाइप ऑफ फीलिंग होगी। जैसे सांप में जो है उसमें लगातार कंस्ट्रक्शन और रिलैक्सेशन होता है किसी भी चीज़ को खाने के लिए, जैसे किसी भी प्रे को खाने के लिए, डाइजेशन करने के लिए, या उसकी बॉडी में कंस्ट्रक्टिव लगातार मूवमेंट्स होते रहते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से जो कंस्ट्रक्टिव टाइप ऑफ फीलिंग है ये पेशेंट के अंदर जो है प्रूविंग के दौरान भी देखा गया। और अगर ऐसी कोई सेंसेशन हो तो अगर मेडिसिन दे तो पेशेंट को आराम होगा। एग्रीवेशन यानी कंप्लेंट किन किन चीज़ों से बढ़ती है, तो स्लीप, आफ्टर स्लीप, फिर हीट इन जनरल, गर्मी से, प्रेशर और कंस्ट्रिक्शन। गले में वो Lachesis पेशेंट जो है गले में टाई नहीं बाँध सकता है, कॉलर टाइट नहीं पहन सकता है, कोई कपड़ा वहाँ टॉलरेट नहीं कर सकता है, बहुत सेंसिटिव टू टच होता है। आपने देखा होगा दोस्तों कि सांप को जब पकड़ा जाता है तो उसकी गर्दन से पकड़ा जाता है, क्योंकि वो हिस्सा इसका सबसे सेंसिटिव एरिया होता है। वहाँ पकड़ने के बाद उसे सफोकेशन महसूस होता है, वो सांस नहीं ले पाता है, वो एरिया उसका बहुत नाजुक होता है। बिल्कुल उसी तरह से प्रूविंग में पाया गया कि पेशेंट को जो है नेक रीजन जो है वहाँ बहुत ही सोफिस्टिकेटेड फील होता है और वहीं पे वो सबसे ज़्यादा कंप्लेंट वो फील करता है और इसीलिए वो सेंसिटिव टू टच होता है और वहाँ बिल्कुल नहीं चाहता है कि कुछ भी टाइट चीज़ वो अपने गले के आसपास बांधे। एमरेशन में मतलब किन चीज़ों से आराम होता है, तो with appearance of discharges and cold application. Hot patient है तो ऑफकोर्स उसको जो कोल्ड चीज़ है वो अच्छी लगेंगी एप्लीकेशंस में, और जो डिस्चार्जेस हैं जब वो रुक रुक जाते हैं तो कंप्लेंट बढ़ जाती है, और जब वो अपीयर हो जाते हैं तो वो जो है पसीना सपोज अब आने लगा तो पेशेंट को रिलीफ मिलने लगता है। Some important points. Sensitiveness, sensitive to touch, aggravation at night during sleep and worst in morning. जो मैंने आपको बताया कि नींद में बढ़ती है तकलीफ और सुबह उठ के सबसे ज़्यादा कंप्लेंट Lachesis को होता है। देन सेंसेशन, स्पास्टिक कॉन्ट्रैक्शन और tensive type of pains in head, in ear etcetera. यानी कि कहीं पे भी जो contract constriction type of pain, spastic constriction जो है वो होता है, तो ये जो है एक अच्छा मतलब जनरल सेंसेशन आप कह सकते हैं, हर एक कंप्लेंट में होता है। देन सेंसिटिविटी अराउंड नेक, जो मैंने आपको बताया कि सांप में भी नेक रीजन बहुत सेंसिटिव होता है, इसलिए सांप को जो है नेक रीजन से पकड़ा जाता है तो वो कुछ नहीं कर पाता है। बिल्कुल उसी तरीके से जो पेशेंट होता है अगर उसमें भी नेक के साइड में जो है सॉफ्टिस्टिकेटेड फील हो और लगे कि सेंसिटिव टू टच है, कोई कॉलर नहीं पहन सकते, मतलब टाई नहीं पहन सकते, तो ये जो है एक इंपॉर्टेंट सिम्टम हुआ। Then haemorrhagic tendency, dark colour of blood, जो ब्लीडिंग हो रही है, हेमरेज की टेंडेंसी होगी, जगह जगह से ब्लीडिंग होने की, नोज से, जो भी ऑरिफाइसेस है वहाँ से, और उनका जो ब्लड का जो कलर होगा वो डार्क कलर होगा ब्लड का। फिर जो डिस्चार्जेस हैं, अपीयरेंस ऑफ डिस्चार्ज जो है वो आराम देता है पेशेंट को। तो ये रही दोस्तों, ये हुई इंपॉर्टेंट बातें रिलेटेड टू जनरलिटीज़ और इसकी इंट्रोडक्शन की। अब सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट आ रहा है इसका माइंड, जो सबसे इंटरेस्टिंग है और सबसे ज़्यादा मज़ेदार है, जो जानने लायक और समझने लायक है और जिससे कि आप Lachesis पेशेंट को आइडेंटिफाई कर सकते हैं।
दोस्तों, अब हम माइंड के बारे में चर्चा करेंगे कि Lachesis पर्सनैलिटी का माइंड कैसा होता है। लेकिन माइंड को बताने से पहले दोस्तों देखिए, यहाँ मैंने दोनों साइड में एक चार्ट जैसा बना रखा है। एक है पर्सनैलिटी एट बिगनिंग और दूसरा है पर्सनैलिटी बिकम्स डिजीज्ड। तो शुरुआत में कुछ बीज रहता है जिसकी वजह से वो कोई भी पर्टिकुलर पर्सनैलिटी कुछ बनती है, लेकिन उसमें कुछ खास तरह के सर्कमस्टांसेस और सिचुएशन होते हैं जो उस तरह की कंडीशन में एक पेशेंट को पहुंचा देते हैं। तो पहले हम इसके बारे में चर्चा करेंगे और उसके बाद सेंटर ऑफ द पर्सनैलिटी यानी Lachesis में एक्चुअली क्या है और बेसिक क्या फीलिंग होती है Lachesis पर्सनैलिटी में, जिसे जज करके आपको Lachesis मेडिसिन प्रिस्क्राइब करना चाहिए, ये हम देखेंगे। दोस्तों, ये सभी रेपर्टरी से रिलेटेड रूब्रिक्स हैं जो कि डाले हुए हैं, सिंथेसिस रेपर्टरी से लिया है मैंने ये। और देखिए, पहला हम सेक्शन देखते हैं पर्सनैलिटी एट बिगनिंग, सिर्फ इन्हीं रूब्रिक्स पे अभी ध्यान दीजिए। पहला है एम्बिशियस। ये पर्सनैलिटी जो है, सपोज़ मैं एक उदाहरण पहले देती हूँ और फिर समझाती हूँ धीरे धीरे करके। सपोज़ दो भाई हैं, उसमें से एक व्यक्ति है, एक पेशेंट है, एक व्यक्ति है जो कि बहुत ही एम्बिशियस है, है ना, कॉलेज में भी एम्बिशियस था, चीयरफुल था और चीयरफुल रूब्रिक भी दिया है। फिर duty, no sense of duty, यानी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल नहीं था, ज़्यादा अपनी ड्यूटी और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को समझने वाला नहीं, थोड़ा सा अहंकारी जैसा, दिखावे में बिलीव करने वाला, उसके पास अच्छा कप, अच्छे कपड़े होने चाहिए, एकदम वेल फैशनड, मतलब अच्छा फैशन फैशनेबल लड़का है ना, उस तरह की पर्सनैलिटी, एक्टिव मेमोरी वाला। फिर मैग्नेटाइज्ड, यानी कि चाहता है कि लोग उसे, उसकी तरफ अपना ध्यान आकर्षित करने के लिए जो है वो अपना वेल ड्रेसिंग रखना, चार्मिंग पर्सनैलिटी, इस टाइप की पर्सनैलिटी जो है होती है। फिर सेल्फिशनेस एंड ईगोइज्म भी एक रूब्रिक दिया है सेवन्थ नंबर पे। तो ये पर्सनैलिटी जो है ये सेल्फिश भी होती है, मतलब ये बहुत ज़्यादा, ये मतलब अपने बारे में सोचने वाली सेल्फ सेंटर्ड पर्सनैलिटी, एशीवियस, then theorising, यानी कि तरह तरह के प्लान्स बनाना, इमेजिनेटिव होना, इस टाइप की पर्सनैलिटी। सेंसिटिव, यानी लोग उसके बारे में क्या कह रहे हैं, ये पर्सनैलिटी शुरू से ही थोड़ी सेंसिटिव होती है, इसीलिए वेल ड्रेस्ड रहना, इस तरह की मतलब अच्छे लुक में बहुत शौकीन होते हैं ऐसे लोग, बहुत कलरफुल होते हैं, तो इस टाइप की पर्सनैलिटी। होपफुल होते हैं हिमसेल्फ, मतलब आशावादी होते हैं इस वक्त, इस वक्त ये डिजीज नहीं होते हैं। लोकवैसिटी, यानी कि बहुत ही बातूनी होते हैं, कम्युनिकेटिव होते हैं, कई लोगों से कम्युनिकेट कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ अपने बेनिफिट के लिए, ये किसी की मदद करने के लिए कम्युनिकेटिव नहीं होंगे क्योंकि पर्सनैलिटी शुरू से ही सेल्फिश होती है। फिर इंडस्ट्रियस, यानी कि ये मेहनत भी करेंगे तो सिर्फ अपने लिए, अपने आप को, अपने एम्बिशन को पूरा करने के लिए ये मेहनत करेंगे। फिर egotism, self esteem, then speaking always about themselves in company, यानी अपने दोस्तों के बारे में सिर्फ अपने बारे में ही मतलब सुनना या अपने बारे में ही पसंद करना, तारीफ, ये इस तरह की पर्सनैलिटी जो है होती है। एंड क्विक टू एक्ट, यानी कोई भी काम करना है तो ये फटाफट करने में बिलीव करते हैं। तो ये जो क्वालिटीज़ हैं, ये क्वालिटीज़ उस लड़के में होती हैं। एक बहुत ही जीवन को जीने वाला कलरफुल पर्सनैलिटी, जो कि थोड़ा अपने बारे में ज़्यादा सोचने वाला, अपने तारीफ़ सुनने वाला, इस टाइप की पर्सनैलिटी जो है ये होती है। क्या होता है कि ये जो है, ये एक दरअसल गाँव का लड़का है, लेकिन इसके जो है इसके माँ बाप ने पढ़ने लिखने के लिए शहर भेजा, इसके भाई को भी भेजा, दोनों ने साथ में एजुकेशन कंप्लीट किया और एक को उसके बड़े भाई को जो है जॉब लग गई अच्छी जगह, लेकिन इसने ट्राई किया, इसको कहीं जॉब नहीं लगी। अल्टीमेटली ये जो है बेचारा जो है इसको जॉब नहीं लगी, तो इसने जो है बहुत कोशिश की जॉब की, लेकिन इसको जॉब नहीं मिली। फिर इसने क्या किया कि अल्टीमेटली मजबूर होकर के जो है इसने दुकान खोल लिया। तो दुकान खोल लिया, वो भी चलाने की कोशिश कर रहा है, तो उसमें भी उतनी अर्निंग नहीं हो रही है। फिर ये देख रहा है कि जो उसका जो जो भाई है वो उस उसको अच्छी जॉब लगी तो उसको एक ब्यूटीफुल वाइफ मिल गई। फिर ये सब कुछ उसको देख करके अजीब लग रहा है कि हम दोनों एक जैसे कैपेबल थे, फिर भी उसको सब अच्छा हो गया, मेरे साथ ऐसा क्यों हो गया। तो ये बात जो है उसके अंदर जो है, अब देखिए ये सेक्शन पर्सनैलिटी बिकम डिजीज्ड, तो इसमें अब आता है कि अब इसमें जो है जेलेसी फीलिंग जो है स्टार्ट हो गई, आना शुरू हो गया। क्योंकि जेलेसी कब आती है एक व्यक्ति में, जब कि जो आपके कंटेम्प्ररी हैं, आप भी उतने ही कैपेबल हैं और उनको आपसे बेटर चीज़ें मिल जाती हैं और आपको नहीं मिलती हैं। उनको आपसे बेटर सोसाइटी में इज्जत, मान, प्रतिष्ठा सब मिलता है और आपको नहीं मिलता है जो आप पाना चाहते थे, जो आपकी हमेशा से ख्वाहिश थी, शायद दूसरों से ज़्यादा, क्योंकि ये बहुत ही कलरफुल और शौकीन व्यक्ति है, ये अपने शौक़ पूरे करना चाहता है, लेकिन उतनी इकोनॉमी भी अब इसके पास नहीं है। तो ये जो है क्रिएट करता है इस पर्सनैलिटी में जेलस को, ईर्ष्या को पैदा करता है, जलता है ये व्यक्ति, ये दुखी होने लगता है, डिप्रेशन में जाने लगता है। इसकी शादी होती है एक ऐसी लड़की से जो गांव की है, जो ज़्यादा एजुकेटेड नहीं है, उसकी वाइफ भी, जिसके बड़े भाई की वाइफ भी एजुकेटेड है और वो भी अर्न कर रही है, तो ये बातें उसको जलन पैदा करती हैं। फिर इस तरीके की जो सस्पिशियस पर्सनैलिटी हो जाता है ये, तर, क्योंकि ये देखिए अब इसको गुजारा करना है अपने पिता की जो गांव की प्रॉपर्टी है उस पर ही, यानी कि ये अर्न कर पाने में दुकान खोल करके सक्षम नहीं हो पा रहा है ज़्यादा, यानी अब इसकी इकोनॉमी जो है वो स्ट्रांग नहीं है, यानी कि ये अपने भाई को खुद से कहीं ज़्यादा स्ट्रॉन्गर पा रहा है, बहुत ज़्यादा जो है पावरफुल पा रहा है, और इसको लगता है कि कहीं ऐसा ना हो कि जो इसके राइट्स हैं वो भी छीन जाएं, कहीं ऐसा ना हो कि इसका भाई इसका सब कुछ जो है छीन ले और जो है इसको बेदखल कर दे, इस टाइप की। तो ये सस्पिशियस बन गया है, फ्राइटन इजीली, ये डरने लगा है अब अंदर से इन चीज़ों को लेकर के। और जब ये सोसाइटी में जाता है तो इसके भाई को ज़्यादा इज्जत मिलती है, इसको नहीं मिलती है, इसको छोटी छोटी बातें चुभ जाती हैं। इसीलिए फिफ्थ नंबर पे रूब्रिक है ऑफेंडेड ईजिली, यानी बहुत ज़्यादा मतलब तुरंत ये सेंसिटिव बहुत होता है और इसको तुरंत किसी भी बात का बुरा लग जाता है। फिर इसकी वजह से जो है ये क्वेरलसम बन जाता है, यानी कि इसको बहुत हर्ट होता है, चीज़ें बहुत ज़्यादा डिप्रेस करती हैं, हर्ट करती हैं, तो ये क्वेरलसम बन जाता है। फिर है डिस्ट्रक्टिवनेस, वायलेंट एंगर, ये भी एक रूब्रिक है। इसमें क्या होता है कि जो पेशेंट है उसमें जो है डिस्ट्रक्टिवनेस आ जाता है, यानी कि बहुत ज़्यादा एंगर आ जाता है। एक तो लाइफ में ब्लॉकिंग है, अर्न नहीं कर पा रहा है, ये बहुत कोशिश कर रहा है, इसका भाई इससे कहीं ज़्यादा पावरफुल है, वो कहीं इसकी प्रॉपर्टी ना छीन ले, इसका डर इसको जो है सता रहा है, क्योंकि इसके पास अर्निंग का और कोई दूसरा सोर्स नहीं है। इसकी वाइफ भी उतनी सक्षम नहीं है कि ये बाहर जाके काम कर सके, यानी कि ये अपने आप को बहुत कमज़ोर पा रहा है। तो Lachesis तब जेलस में आता है, तब एंगर में आता है, जब ये अपने राइवल से खुद को कमज़ोर पाता है, अपने आप को प्रोटेक्ट करना चाहता है, और ऐसी सिचुएशन में फिर जो है वो अटैक करता है इस टाइप की। क्योंकि एक सांप भी होता है, वो क्या होता है, सांप तब तक हमला नहीं करता जब तक कि उसकी जान के ऊपर न बनाए। लेकिन जहाँ लोग सांप को देखते हैं कि उसको मारने के लिए दौड़ते हैं, इस टाइप की जो फीलिंग है सांप के अंदर आती है, सेम उसके पॉइजन में भी सेम तरह की फीलिंग होती है जो प्रूविंग के दौरान पेशेंट में पाई गई, यानी प्रूवर्स में पाई गई। तो सेम तरह की फीलिंग अगर किसी व्यक्ति में सिचुएशन की वजह से आ गया है तो ये उसे फ़ायदा करेगी अगर आपने प्रिस्क्राइब किया तो, और उसके जो सस्पिशन है, जेलस है, ये सब फीलिंग्स को जो है हटा देगी और वो व्यक्ति जो है हेल्दी मेंटल स्टेट वाला व्यक्ति बन जाएगा, तब वो मेहनती भी हो जाएगा और काम भी कर पाएगा। ठीक है, तो फिर क्या होता है कि ये जो पर्सनैलिटी है वो ईसेंट्रिसिटी, अफेक्टेशन, एक्स्ट्रावेजेंस, यानी अब ये दिखा नहीं सकता अपने पिता के सामने कि अपने भाई से कितना हेट करता है ये। तो ये क्या करेगा, ये स्वीट बोलेगा, अफेक्टेशन यानी कि दिखावा करेगा कि कितना प्यार करता है, लेकिन अंदर ही अंदर जो है ये हेट करेगा अपने भाई से, और उसे जो है परास्त करने के लिए तरह तरह की तिकड़म तिकड़म लगाएगा, तरह तरह की बुद्धि लगाएगा, है ना, उसे हार्म करने की भी कोशिश कर सकता है। पॉलिटिकल, देखिए ये रूब्रिक है, इसमें तीन मेडिसिन है, आर्सेनिक, कॉस्टिकम और Lachesis. तो Lachesis जो है वो पॉलिटिकल, पॉलिटिकल क्या मतलब है कि सामने से अच्छा बिहेवियर और बैक से बैड बिहेवियर, विकेट बिहेवियर या फिर विकेट एक्ट, बुरा एक्ट।
फिर आता है मैलिशियस, प्लान मेकिंग, रिवेंजफुल, यानी इसको लगता है कि इसका भाई इसके राइट्स छीन लेगा, इसका भाई भी इसके साथ बहुत अच्छा बिहेवियर नहीं करता है, सपोज अहंकारी बन गया, उसके पास ज़्यादा पैसा है, ज़्यादा रुतबा है, उसकी बार बार इंसल्ट करेगा, तो ये अंदर ही अंदर खुन्नस खाएगा। सामने से तो बोल नहीं सकता है क्योंकि सामने से बोला तो ये तो है रिवेंज ले लेगा। तो ये पर्सनैलिटी अंदर ही अंदर खुन्नस खाती है और खुन्नस खा के जो है प्लानिंग करती है और कंस्पायरेसी शुरू करती है। तो इसीलिए जो पर्सनैलिटी है ये प्लान बनाने लगती है और रिवेंजफुल हो जाती है। जिस तरह से हमने देखा था Lachesis स्नेक में कि बुश मास्टर जो है, हमारा स्नेक जो है वो झाड़ियों में छुप के रहता है, वो इंतज़ार करता रहता है कब उसका शिकार आएगा, रोज़ देखता है कि वो किस रास्ते से जा रहा है और जब सही समय आता है तो उस पर अटैक कर देता है। और यूजुअली नाइट में अटैक करता है क्योंकि नाइट में कोई भी प्राणी सोया हुआ होता है या इतना जो है वो अलर्ट नहीं होता है, तब वो अटैक करता है। तो इसी तरीके से जो ये पर्सनैलिटी है ये प्लान करती है और प्लान करके जो है ये अपने बदले को, अपने रिवेंज को लेती है। फिर है हार्ड फॉर इन, हाँ फिर है mocking, mocking, mocking jealousy, ridiculous passion to, यानी कि मॉकिंग का मतलब होता है कि गलत तरीके से बातचीत करना, है ना, जेलस में आकर के। जैसे सपोज उसके बड़े भाई का जो बेटा है वो क्लास में जो है सिक्सटी परसेंट मार्क्स लेकर के आया, तो ये जो नॉर्मल व्यक्ति बोलेगा अच्छा किया बेटा आगे और अच्छा करना, इस टाइप से बात करेगा, उसको अप्रिशिएट करेगा। लेकिन ये जो है ये क्योंकि जलता है अपने भाई से, तो उसके बेटे को बोलेगा हाँ सिक्सटी परसेंट क्या चीज़ है, तुमको तो तुम, तुम्हारे पिता तो इतना कम आते हैं, तुमको तो एट्टी परसेंट नाइन्टी परसेंट लाना चाहिए, तुम पढ़ते उढ़ते नहीं हो क्या, और हंसेगा। कहने का मतलब है कि ये जो है गलत तरीके से जो है वो बिहेव करेगा जिससे वो जलता है उससे, और धीरे धीरे जलने की हैबिट इस हद तक हो जाती है कि फिर वो हर किसी से जलने लगता है जो उसके आसपास के एनवायरनमेंट में उससे बेटर पोजीशन में होते हैं। फिर है इलेवेंथ है hard for inferior and kind for superior. ऐसी पर्सनैलिटीज़ जो हैं सपोज किसी ऑफिस ऑफिस में होती हैं जब पर्सनैलिटीज़, तो ये जो है इन्फीरियर्स के साथ तो बहुत ही बैड बिहेव करती हैं, लेकिन जो सुपीरियर होते हैं उनके सामने अपना जो गुस्सा, एंगर, सस्पिशन, जेलस ये सब एक्सप्रेस नहीं करती हैं। ये बहुत ही स्वीट टॉकिंग होती हैं। जो इस, इस केस में जो भाइयों का जो केस मैंने आपको बताया, इसमें ये जो भाई है ये अपने भाई से बहुत स्वीट बिहेव करता है सामने से। कहने का मतलब है कि अपना जेलस जो कंट्रोल करने की कोशिश करता है, तो मॉकिंग में जो ऊपर वाला रूब्रिक था उसके अनुसार ये बिहेव करता है कई बार, लेकिन फिर अपने जज्बात को कंट्रोल कर लेता है। फिर ये जो है अपने भाई के साथ स्वीट बिहेव करता है और बैक से जो है इसके मतलब जो है सपोज बेटे का रिजल्ट आया तो उसका रिजल्ट गायब कर देगा ताकि इसको तकलीफ़ हो, और जब सामने वाले को तकलीफ़ होगी खोजना जाएगा, वो रिजल्ट नहीं मिलेगा, फिर वो कहीं यूनिवर्सिटी या कहीं से निकलवाना पड़ेगा, तो उसको मज़ा आएगा, वो एंजॉय करेगा। वो कोशिश करेगा कि अपने जो, जो साथी है उसको डिप्रेस कर दे, डाउन कर दे, ताकि वो जो है पावरफुल हो सके।
तो कई तरह से जो है वो प्लानिंग करेगा, वो दूसरों के सामने गलत साबित करने की अपने भाई को कोशिश करेगा, अपने पिता के नज़रों में उसे विलन प्रूफ करने की कोशिश करेगा ताकि उसके पिता उस पर ट्रस्ट खो दें उसके बड़े भाई पे, और जो जो कुछ भी है वो सिर्फ उसके लिए प्रॉपर्टी प्रिजर्व हो जाए। तो ऐसे लोग जो है बहुत ही Lachesis पर्सनैलिटीज़ बहुत ही डिसेंट बिहेवियर वाली होती हैं, सामने से बहुत स्वीट बोलेंगी और बैक से जो है प्लान करके काम कर देंगी। फिर हेटर्ड, इनमें हेटर्ड की फीलिंग एक्सेसिव होती है, ये जिससे हेट करते हैं लिमिट के बाहर हेट करते हैं। फिर हाइडिंग हिमसेल्फ, ये देखिए हाइडिंग हिमसेल्फ, अब स्नेक जो है Lachesis स्नेक भी जो है छुपता है झाड़ियों में, हाइड कर जाता है, अटैक करके हाइड कर जाता है या अटैक करने से पहले हाइड रहता है। उसी तरह से ये पर्सनैलिटी जो है ये प्लान तो करती हैं लेकिन पूरी कोशिश करती हैं कि इनका नाम कहीं ना आए, यानी ये किसी को बर्बाद भी कर दे और ये किसी के नज़रों में ना आए कि इसने ये काम किया है, इस टाइप की पर्सनैलिटी। तो, तो सिमिलरली जो Lachesis पर्सन है, जो इसमें जो भाई है छोटा वाला, जो जिसको जॉब नहीं लगी है, जो जलता है, वो जो है अपने आप को कहीं भी सामने से ट्रेस में नहीं आने देगा, लेकिन ये कोशिश करेगा कि इसके भाई का कुछ नुकसान हो जाए, ये इस ये बर्बाद हो जाए, या ये इस लायक ना बचे कि जो है ये इसकी प्रॉपर्टी पे जो है दावा ठोक सके। इस टाइप का जो माइंड सेट है ये Lachesis में आ जाता है। फिर आता है फोर्टीन्थ, किल डिज़ायर्स टू, और इसमें सब रूब्रिक दिया है poison impulse to, arsenic, lachesis and nux vomica. तो इसमें जो Lachesis है इसमें दिया है पॉइजन इम्पल्स टू, कहने का मतलब है कि पॉइजन दे के मारना चाहता है, ये सामने से गोली बंदूक से नहीं मारेगा। क्यों? क्योंकि इसमें हाइड करने की टेंडेंसी, ये छुपना चाहता है, ये छुप के वार करना चाहता है। तो पॉइजन जो है इसको बहुत ही सेफ तरीका लगता है कि अगर ये अपने भाई को पॉइजन दे दे तो जो है इसका काम ख़त्म हो जाएगा और ये इसके रास्ते से हट जाएगा इसका भाई और सारी प्रॉपर्टी इसकी हो जाएगी। यानी इस एक्सीडेंट तक का जेलस जो है इस पर्सनैलिटी में आ जाता है। Envy, hate, jealous, sadness, selfishness, qualities of others, यानी दूसरों के जो गुण हैं, टैलेंट है, सपोज उसकी वाइफ टैलेंटेड है, जॉब करती है कहीं, ब्यूटीफुल है, तो इन सब चीज़ों से वो जलता है। दूसरों, उसके बच्चे इंटेलिजेंट हैं, पढ़ाई में अच्छे हैं, अच्छे स्कूल में पढ़ रहे हैं, ये सारी बातें उनको उसमें जेलस और ईर्ष्या जो है क्रिएट करती है और ग्रेट डिप्रेशन क्रिएट करती है। और ये व्यक्ति एक रूब्रिक में शायद लिखना भूल गई, बिजनेस एवर्जन टू, इसका मतलब ये है कि ये अपना सारा काम वाम छोड़ करके जेलस और रिवेंज में ही अपना पूरा टाइम बर्बाद करता है। ये इसलिए क्योंकि यह एक्सेसिव लेवल में डिप्रेशन में होता है और ये इसके अंदर ये फीलिंग होती है कि मुझे खतरा है और मुझे पहले अपने आप को प्रोटेक्ट करना है अपने राइवल से, और उससे बदला लेने के लिए मुझे छुप के काम करना पड़ेगा क्योंकि वो बहुत ताकतवर है।
तो दोस्तों अब हम बात करते हैं डिल्यूजन ऑफ Lachesis की। तो पहला डिल्यूजन है friendless he is morning waking on Lachesis only. Lachesis ही केवल इसमें है, सिंथेसिस रेपर्टरी में जो दिया अकॉर्डिंग। तो ये सुबह सुबह जब ये सुबह उठता है तो इसको लगता है कि इसका कोई फ्रेंड नहीं है, ये फ्रेंडलेस है। कहने का मतलब सबसे तो ये जलता है, सबसे तो ये सस्पिशियस है, सबसे तो इसको खतरा ही महसूस होता है, ख़ासतौर पे अपने जो क्लोज रिलेटिव्स हैं, जैसे कि अपना जो बड़ा भाई है उसको खतरा महसूस होता है, तो ये फ्रेंडलेस फील करता है। फिर सेकेंड है डिल्यूजन हेटेड बाय अदर्स, यानी कि जब जहाँ भी जाता है इसको छोटी छोटी बातें चुभ जाती हैं, ऑफेंडेड ईजिली जो रूब्रिक था, तो उसकी वजह से जो है इसको लगता है कि ये सब इसको हेट करते हैं, सब इससे नफरत करते हैं। फिर तीसरा है delusion injury about to receive, injury is friends from his Lachesis only. Lachesis इसमें देखिए डिल्यूजन है, इसको खतरा महसूस होता है। इंजुरी का मतलब यहाँ डेंजर है, इसका इंजुरी का मतलब चोट चाट से नहीं है, इसका <laughs> मतलब है कि इसे डेंजर महसूस होता है कि इसे जो उसका जो राइवल है उसे नुकसान पहुंचा सकता है क्योंकि वो ताकतवर है। तो इस तरह का डिल्यूजन इसको फील होता है केवल Lachesis में। फिर delusion being injured is surrounded by, यानी जो लोग उसके आसपास हैं वो जो है उसको इंजुरी पहुंचा सकते हैं। फिर है delusion lost predestination from Lachesis only. इसमें क्या प्री डेस्टिनेशन का मतलब है, जो उसने लाइफ में प्लान सोचा था करने के लिए वो कुछ भी नहीं कर पा रहा है, वो एब्सोल्युटली ब्लॉक्ड हो गया है। तो ये ब्लॉकिंग की जो फीलिंग है ये उसे जो है ये इस तरह का जो है ये उसको फील करवाता है कि प्री डेस्टिनेशन फ्रॉम जो है लॉस्ट हो गया है। फिर डिल्यूजन रिलीजियस मार्क थ्री, ऐसे भी रूब्रिक्स में रिलीजियस बहुत दिया है, रिलीजियस मेनिया भी दिया है Lachesis में, इसमें दिया है रिलीजियस। रिलीजियस क्यों हो जाता है? जब कोई व्यक्ति ब्लॉक हो जाए, जब कोई व्यक्ति कोई काम ना कर सके, अर्न ना कर सके, आगे ना बढ़ सके, दूसरों को देख के वो जल रहा है क्योंकि वो खुद आगे नहीं कुछ कर सकता है, ऐसे में वो भगवान की शरण में जाता है, भगवान से माँगता है, हे भगवान मुझे ये दे दो, मुझे वो दे दो। इस तरह की बहुत सारे लोग होते हैं जो केवल आ, मतलब अपने दुख में भगवान को याद करते हैं, तो इसीलिए ये रिलीजियस जो है हो जाता है। फिर delusion people behind him someone is, इसको लगता है कि कोई इसके पीछे है जो इसको परेशान कर रहा है। समवन इज, उसके बिहाइंड का मतलब कोई खड़ा है ये नहीं, उसके बिहाइंड का मतलब है कि कोई उसको परेशान कर रहा है, कोई है जो उसका काम में बाधा डाल रहा है, हो सकता है उसका राइवल बाधा डाल रहा हो, इस तरह की फीलिंग जो है आ सकती है। फिर delusion poison he about he to be poisoned, यानी उसको लगता है कि कोई उसको जहर दे देगा, इस टाइप से। फिर delusion stolen something she has Lachesis only, उसको लगता है कि जरा तरह की वो कंस्पायरेसी करता है, तरह तरह के वो तरीके इस्तेमाल करता है, तो उसको लगता है कि उसने कुछ गलत किया है, गिल्टी फील करता है वो अंदर ही अंदर, लेकिन फिर भी जेलस हो, सस्पिशन इस एक्सटेंट तक है, एंगर इस एक्सटेंट तक है, रिवेंज फीलिंग इस एक्सटेंट तक है कि वो जो है अपने आप को कंट्रोल नहीं कर सकता है, वो बदला लेकर ही रहेगा। फिर delusion super human control is under, टू मार्क है। सुपर ह्यूमन कंट्रोल का मतलब है कि जब ऐसे लोग ब्लॉक होते हैं, ईर्ष्या और जलन, एंगर सब बहुत ज़्यादा होता है, तो ऐसे में क्या है कि ये लोग जो है अपने मोटो को पाने के लिए ये कई तरह की चीज़ों का सहारा लेते हैं। ये सोचते हैं कि हो सकता है पहले तो भगवान की पूजा पाठ करते हैं, सोचते हैं कि भगवान जो है सुन लेंगे, है ना, और मेरे दुश्मन को हरा देंगे। फिर जब उससे काम नहीं बनता है तो फिर जो है ये जो है तंत्र मंत्र कुछ लोग सिखाते हैं, तो ये सोचते हैं कि लगता है कि उनके पास कोई उपाय होगा, तो वो जाते हैं ऐसे लोगों के पास। ऐसे लोग मोटी फीस जो है इनसे वसूल कर लेते हैं और ये तंत्र मंत्र में डूब जाता है ये व्यक्ति तरह तरह से, और सोचता है कि शायद इससे कुछ भला हो। तो इसको तरह तरह की फीलिंग्स फिर होने लगती हैं कि इसको लगता है कि इसके मन में ऐसी ऐसी बातें चलने लगती हैं और डिजीज तो ये ऐसे भी है, तो इसलिए इसको लगता है कि लगता है कोई सुप्रीम पावर है जिसने इसके माइंड को कंट्रोल कर लिया है और अब ये इसे बता रहा है कि इसे क्या करना है और क्या नहीं करना है। वो कंस्पायरेसी उसको बता रहा है, तुम्हें इसे जहर दे दो, इसे ये कर दो, इसे वो कर दो, इस टाइप से जो है उसे कोई बता रहा है। इसमें नेक्स्ट डिल्यूजन वही है, delusion voices hearing commit crime, voice commands him to, Lachesis में दिया है, यानी कि उसको लगता है कि कोई पावर है जो उसको वॉइस में फुसफुसा रही, बता रही है कि तुम जाओ और तुम जाकर के ये करो, तुम जाओ तुम जाकर वो करो, इससे तुम्हारा दुश्मन हार जाएगा, इससे ये हो जाएगा वो हो जाएगा, तुम्हें ये मिल जाएगा। तो इस तरह की मेंटल स्टेट यानी दिमागी गड़बड़ी में जो है ये पर्सनैलिटी चली जाती है। और ये इसलिए होता है क्योंकि ये व्यक्ति हर हालत में इसकी इच्छाएँ बहुत ज़्यादा हैं और कर कुछ नहीं पा रहा है, तो ये जो है फिर गलत तरीकों का, गलत रास्तों का इस्तेमाल करता है, क्राइम तक ये जल चला जाता है अपने मोटो को पाने के लिए। फिर है delusion, voices hearing filthy language, voices from within him are speaking in abusive and follow that he must. और इस तरह की जो गलत बातें जो इसके मन में आ रही हैं, जो अंदर से सो आवाज़ें आ रही हैं इसको, ये उससे कहती हैं कि तुम गलत करो और वो गलत कर देता है, लेकिन अंदर ही अंदर ही गिल्ट भी फील करता है। ये दोनों ही कॉन्ट्राडिक्टरी चीज़ें जो हैं इस पर्सनैलिटी में महसूस होती हैं। दोस्तों तो इसमें बेसिक फीलिंग क्या होती है ये आप राइट साइड के चार्ट में देख सकते हैं कि एक ambitious colourful personality, person having full of expectations and desires in life and want respect from society, इस टाइप की personality when become blocked due to any situation, job नहीं लगी या काम धंधा बंद हो गया, बिजनेस में फेलियर हो गया या कुछ भी, या जो है अदर सिचुएशन आ गई, ब्लॉक्ड हो जाता है, unable to gain position in society, become socially and economically weak, having feeling of less power and less respect in society, अपने आप को कमज़ोर महसूस करने लगता है, हर कोई इंसल्टिंग बिहेवियर करने लगता है, इसको लगता है कि लोग जो हैं उसको अच्छी नज़रों से नहीं देखते हैं, लोग उससे हेट करते हैं।
तो उसमें जेलस की फीलिंग आती है। फिर threat to existence and survival, हाँ, threat to existence and survival from rival, कहने का मतलब है कि उसके सर्वाइवल और एग्जिस्टेंस को खतरा महसूस होता है उसके राइवल से। ऐसी सिचुएशन में which can not be harmed directly as more powerful, तो उसको लगता है कि सामने वाला बहुत ताकतवर है, उसका राइवल बहुत ताकतवर है, इसलिए उसको डायरेक्टली हार्म नहीं किया जा सकता, लेकिन अगर इसको हार्म नहीं किया तो ये मुझे हार्म कर देगा। तो इस डर की वजह से जो है वो अटैक करता है। यानी क्या करता है, so the patient become suspicious, jealous, hatred, cruel and planner and do conspiracy. और इसी की वजह से जो है वो सस्पिशियस हो जाता है, हेटेड हो जाता है और प्लानर बन जाता है और उसको प्लानिंग के थ्रू जो है हराने की कोशिश करता है। तो ये है Lachesis की बेसिक्स। इसमें कई तरह की सिचुएशन आ सकती हैं, जैसे सपोज एक Lachesis बच्चा है छोटा और उसे माँ बाप का प्यार मिल रहा है, लेकिन अचानक उसका दूसरा कोई भाई बहन आ गया। अब ऐसे में वो उसको जलन और ईर्ष्या जो है इस तरह की फीलिंग आ सकती है। ऐसे में वो बच्चा जो है वो चिढ़ेगा। हो सकता है कि माँ बाप जब ना देख रहे हों तब वो जो है उसे नोचने की या खरोचने की कोशिश करे। ये सिर्फ एक डिजीज्ड कंडीशन है, मेडिसिन देने के बाद पेशेंट नॉर्मल हो जाता है। या फिर ऐसी कंडीशन जहाँ पर कि जैसे कि पहले के समय में होता था राजा रानी के टाइम में, जबकि एक राजा की कई रानियाँ होती थीं, तो जैसे कि जो ओल्डर रानियाँ हैं, ओल्डर रानी है और एक यंगर रानी आ गई, तो उसको लगता है कि उसके जो प्रिविलेजेस हैं, उसके बच्चों के प्रिविलेजेस, उसका रिस्पेक्ट, उसका जो ऑनर था, उसकी जो जगह थी वो छिन गई। उस और, और उसको कॉम्पेट करना पड़ रहा है एक मोर स्ट्रॉन्गर कॉम्पिटिटर से जो कि उससे ज़्यादा ब्यूटीफुल है, ज़्यादा यंगर है और उसे राजा ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहा है, और वो राजा का तो कुछ बिगाड़ नहीं सकती क्योंकि वो तो बहुत पावरफुल है। इसीलिए फिर वो स्वीट बोल करके कंस्पायरेसी करेगी दूसरी रानी के खिलाफ, ताकि राजा उसे गलत समझे और महल से निकाल दे। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं ये हर लेवल पे, हर सिचुएशन पे जो है हो सकता है। तो दोस्तों वैसे तो बहुत सारे आप साइड में भी बेसिक रूब्रिक्स हैं, इसको भी पढ़ लीजिएगा, मैं बहुत ज़्यादा समय नहीं है मेरे पास बताने के लिए। तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो आप प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, और अगर आप हाँ और आप अगर कुछ आपको लगता है सजेशन है तो आप उसे कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन और वीडियोस के जो हैं वो डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको मिल जाएंगे। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए ताकि इससे रिलेटेड और अच्छे अच्छे वीडियोस मैं आपके सामने लेकर के आ सकूं। तो प्लीज़ लाइक करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.